बसक्राइब करो कि अधे नमस्कार मेरे अजीद दोस्तो मेरे यूटूज चैनल में स्वागत है हमारे जैनल को सस्क्राइब करो सब्से पहले वीडियो देखने के लिए बिल आइकन को दबाए दोस्तों आज की वीडियो बहुत महत्पूर है पूरा देखिएगा आज की वीडियो में हम अंजीर लेकर आया हूँ अंजीर की खेती होती है इसका फल गोल खाने में इसका स्वाद मीठा होता है इसे संस्कृत में काको दुम्बक खलम कहते हैं इसमें भरपूर मातरा में पो सकत तुपाए जाते हैं इसके खाने से सरीर के ताकत को बढ़ाता है सरीर के कमजोरी को मिटाता है इसके खाने से सरीर के वोजन को कम करता है उम्र को बढ़ाता है इसको ताजा या सुखा कर खा सकते हैं दोस्तों अभी यह पौधा छोटा है इसमें फल नहीं लगा है इसको रात को भिगो कर सुबा खाना चाहिए पेट को साप करता है खोन को बढ़ाता है इसमें एंटी, एक्सीडेंट और कई परकार के मिनरल, विटामिन पाये जाते है इसके फल को कच्चे पके रूप में खाया जाता है अंजीर खाने से पाचंतंत्र मजबूत होता है इसमें भरपूर मात्रा में फाइबर होता है जिसे पाचंतंत्र मजबूत होता है जिन लोगों का खाया पिया हजमना होता है इसके खाने से पेट साप रहता है इसे सहद से भी खा सकते है इसको रोज खाने से भून को बढ़ाता है फून को साब करता है इससे हिर्दे स्वस्त रहता है इसमें ओमेगा पाया जाता है फाइबर भी होता है, रोज खाने से कैलोरी कम होती है, इसके रोज खाने से भूख बढ़ती है, भोजन पच जाता है, इसके खाने से सरीर में बासा कम होती है, इसमें होने वाला इंजाइम सही तरीके से भोजन को पचाता है, बासा कम होती है, जिससे वजन बढ़ाने की गु इसके खाने से आइरन की कमी नहीं होती है, एनीमिया नहीं होता है रोज दूध के साथ खाने से यौणी दूरलप्ता कम होती है इससे कैलसियम की कभी कभी कमी नहीं होती है सरीर के हड्यों को मजबूत करता है रोज खाने से रक्त चाप कोली स्टॉल कम होती है सरीर मजबूत बलवान होता है इसे सुखा खाने से पेट साप होता है इसको ताजा खाने से उपर से गरम दूद पीने से ताकत बढ़ती है सफेद दाग कुष्ट के आरंभ में ही अंजीर पत्तों का रस लगाने से इसका बढ़ना बंद होकर आराम होता है नाक से खून आने पर अंजीर का नियमित सेवन चार पांच दिन तक करने से इस समय स्या का समादान हो जाता है अंजीर और गोरकिमली का चूण समान भाग लेकर प्राता काल छा मासा खुराक में खाने से दमा में बहुत लाब हो जाता है नमस्कार देशी आरवेत